नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Trident Mic में। आज के टॉपिक में हम बात करेंगे वैम्पायर्स की। वैसे अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वैम्पायर, इन्होंने पॉप कल्चर में अपनी एक अलग पहचान बना रखी है। ये मिथिकल क्रीचर्स का impact films, TV shows, books, even games में हमेशा से रहा है। चाहे वो काउंट ड्रैक्यूला हो या ब्लेड या फिर एडवर्ड कलन, हर एक वैम्पायर कैरेक्टर ने अपने अलग तरीके से ऑडियंस को कैप्टिवेट किया है। तो आज हम बात करेंगे ऐसी एक इंटरेस्टिंग वैम्पायर फिल्म के बारे में, Fright Night. चार्ली ब्रूस्टर एक सत्रह साल का लड़का जो कि Fright Night नाम के हॉरर टीवी शो का बड़ा फ़ैन है। इस शो का होस्ट है पीटर विंसेंट, जो अपने आप को एक फॉर्मर वैम्पायर हंटर कहता है। एक दिन चार्ली को पता चलता है कि उसका नया नेबर जेरी डैंड्रिज एक वैम्पायर है और चार्ली को इस बात का शक भी है कि शहर में जो लोग लापता हो रहे हैं कहीं ना कहीं जेरी उनका जिम्मेदार है। वो ये बात अपनी माँ, गर्लफ्रेंड और दोस्त को बताने की कोशिश करता है, लेकिन कोई उस पर ट्रस्ट नहीं करता। फिर ये बात वो अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म करता है, जहाँ डिटेक्टिव लेनॉक्स उसके साथ में जेरी के घर पूछताछ करने के लिए जाते हैं, लेकिन वहाँ जेरी नहीं होता, बल्कि उसका एक रूममेट बिली कोल उन्हें वहाँ पे मिलता है, जो कहता है कि जेरी बिजनेस के सिलसिले में बाहर गया है। चार्ली वही जेरी के वैम्पायर होने का शक डिटेक्टिव को कहता है। ये सुनकर डिटेक्टिव गुस्से में चले जाते हैं। उस रात चार्ली जब अपने घर के अंदर जेरी को देखता है तो उसे बहुत झटका लगता है। जेरी चार्ली को एक चॉइस देता है। वो कहता है कि या तो वो उसके वैम्पायरिक एक्टिविटी को इग्नोर करे या फिर कॉन्सिक्वेंसेस झेले। सो अब चार्ली क्या करेगा? क्या वो जेरी से लड़ने का फैसला करेगा या उसकी धमकियों को इग्नोर करेगा? क्या होगा उसका अगला कदम? जेरी डैंड्रिज यानी Fright Night में जो उसने किरदार निभाया है वो एक अलग टाइप के वैम्पायर का कैरेक्टर था अगर हम कंपेयर करें प्रीवियस वैम्पायर से। क्लासिक गॉथिक स्टाइल की बजाय उन्होंने एक मॉडर्न चार्म को अपनाया। ये एक नोटिसेबल बदलाव था ट्रेडिशनल वैम्पायर के तौर पर, और इस वैम्पायर में जॉनर में बदलते एक्सपेक्टेशन को मतलब मिलाकर दिखाया था उन्होंने। वैसे तो इस फिल्म का ऑफिशियल रीमेक 2011 में रिलीज़ हुआ था और इसका एक सीक्वल भी था, लेकिन इस मूवी का इंडिया में काफ़ी बार रीमेक किया गया था। जैसे कि कल्पना हाउस मलयालम में था, 1989 में ये फिल्म रिलीज़ हुई थी और उसे फिर से डब किया गया था हिंदी में बंगला नंबर ट्रिपल सिक्स के नाम से, तमिल में अमावस्या इरावल के नाम से, तेलुगु में हिंदी नंबर थर्टीन के नाम से, और हिंदी में भी इस मूवी को रीमेक किया गया था वो भयानक रात के नाम से 1989 में। आपको तो पता ही होगा, जी हॉरर शो करके भी एक शो आता था, उसमें भी एक एपिसोड इसी से इंस्पायर था।
तो बस आज के लिए इतना ही। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और तब तक के लिए थैंक यू और बाय।